Hello friends, welcome back to the channel super idea. Super ideas में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि धनतेरस कब है। काफी लोगों को कंफ्यूजन है कि धनतेरस 12 को है या धनतेरस 13 को है, यानी कि वीरवार को है या फिर शुक्रवार को है। धनतेरस की पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, धनतेरस की पूजन विधि क्या है, किस तरीके से घर पर पूजन करना चाहिए धनतेरस के लिए, और यमदीप जो हम बोलते हैं कि यमदीप का दान करना चाहिए उसकी विधि क्या है, इन तमाम सवालों के जवाब आज को आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। जो लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। इसके साथ साथ दोस्तों, आपको बहुत सारी वीडियो चैनल पर मिल जाएंगी। धनतेरस, दिवाली, ये तमाम त्योहारों को लेकर काफी सारी वीडियो चैनल पर आती हैं। इसके अलावा कि आपको धनतेरस पर क्या खरीदना चाहिए, कौन सी वस्तु नहीं खरीदनी चाहिए, या फिर धनतेरस की शुभ जो पूजा मुहूर्त है वो क्या है, और क्या टोटके हैं जो धनतेरस पर आप करके पता लगा सकते हैं कि आपका पूरा साल कैसा जाने वाला है। और दिवाली से संबंधित भी आपको काफी वीडियो मिल जाएंगी, वो भी आप जाकर जरूर चेकआउट करें। तो कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को मनाया जाता है धनतेरस का त्योहार, जो कि दिवाली से पहले मनाया जाता है और इस साल 13 नवंबर यानी कि शुक्रवार के दिन मनाया जाएगा। धनतेरस का त्योहार छोटी दिवाली से एक दिन पहले आता है और धनतेरस को दिन देव कुबेर, मां लक्ष्मी, धन्वंतरी और यमराज का पूजन किया जाता है। इस दिन सोना, चांदी या बर्तन आदि खरीदना शुभ माना जाता है। तो पहले कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी को मनाए जाने वाले धनतेरस को हम धन्वंतरी त्रयोदशी भी कहते हैं। तो शुभ मुहूर्त क्या है, क्या है पूजा मुहूर्त? तो धनतेरस का जो पूजा मुहूर्त है वो है आपका पांच बज के अट्ठाईस मिनट से पांच बजकर उनसठ मिनट, यानी साढ़े पांच से छह बजे तक आप धनतेरस की पूजा कर सकते हैं। त्रयोदशी आपकी धनतेरस की 12 नवंबर यानी कि वीरवार को रात के साढ़े नौ बजे से शुरू हो जाएगी और त्रयोदशी तिथि जो समाप्त होगी वो आपकी 13 नवंबर 2020 को सात बजकर उनसठ मिनट तक रहेगी। शुभ मुहूर्त मैंने आपको बता ही दिया है, शाम के साढ़े पांच बजे से छह बजे तक आप पूजा कर सकते हैं। धनतेरस की प्रथा क्यों है, क्या है प्रथा, धनतेरस क्यों मनाया जाता है? तो शाम घर के धनतेरस की शाम को घर के बाहर मुख्य द्वार पर और आंगन में दीप जलाने की प्रथा है। इस प्रथा के पीछे लोक कथा भी है। तो लोक कथा क्या है? कथा के अनुसार किसी समय में एक राजा थे जिनका नाम हेम था। दैव कृपा से उन्हें पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई। ज्योतिषियों ने जब बालक की कुंडली बनाई तो पता चला बालक का विवाह जिस दिन होगा उसके ठीक चार दिन के बाद वह मृत्यु को प्राप्त होगा। राजा इस बात को जानकर बहुत दुखी हुए और राजकुमार को ऐसी जगह भेज दिया जहां किसी स्त्री की परछाई भी न पड़े। दैव योग से एक दिन एक राजकुमारी उधर से गुजरी और दोनों एक दूसरे को देखकर मोहित हो गए और उन्होंने गंधर्व विवाह कर लिया।
विवाह के पश्चात विधि का विधान सामने आया और विवाह के चार दिन बाद यमदूत उस राजकुमार के प्राण लेने आ पहुँचे। जब यमदूत राजकुमार प्राण ले जा रहे थे, उस वक्त नवविवाहिता उसकी पत्नी का विलाप सुनकर उनका हृदय भी द्रवित हो उठा। परंतु विधि के अनुसार उन्हें अपना कार्य करना पड़ा। तो यमराज को जब यमदूत यह कह रहे थे, उसी समय उनमें से एक ने यम देवता से विनती की, हे यमराज, क्या कोई ऐसा उपाय नहीं है जिससे मनुष्य अकाल मृत्यु से मुक्त हो जाए? दूत के इस अनुरोध करने से यम देवता बोले, हे दूत, अकाल मृत्यु तो कर्म की गति है, इससे मुक्ति का एक आसान तरीका मैं तुम्हें बताता हूँ, सो सुनो। कार्तिक कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी रात को जो प्राणी मेरे नाम से पूजन करके दीपमाला दक्षिण दिशा की ओर भेंट करता है, उसे अकाल मृत्यु का भय नहीं रहता है। यही कारण है कि लोग इस दिन घर के बाहर दक्षिण दिशा की ओर दीप जलाते हैं और यमदीप का दान करते हैं। तो ये कथा प्रचलित है जो कि धनतेरस के लिए यानी कि धन्वंतरी त्रयोदशी के लिए जानी जाती है कि क्या प्रथा है, क्यों मनाया गया। तो अब बात कर लेते हैं पूजन विधि की, किस तरीके से आपको धनतेरस की पूजन विधि करनी है, पूजा करनी है। धनतेरस की शाम के समय उत्तर दिशा में कुबेर, धन्वंतरी भगवान और माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है। पूजा के समय घी का दीपक जलाएँ, कुबेर को सफेद मिठाई और भगवान धन्वंतरी को पीली मिठाई मिठाई चढ़ाएँ। पूजा करते समय आपको होम हीम कुबेराय नमः का मंत्र का जाप करें और फिर धन्वंतरी स्त्रोत का पाठ करके इसके बाद भगवान गणेश और माता लक्ष्मी की भी पूजा करें। मिट्टी का दीपक जलाएँ, माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश को भोग लगाएँ और फूल चढ़ाएँ। इस तरीके से धनतेरस की पूजा की जाती है। तो आज की वीडियो में इतना ही। जो लोग नए हैं चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि आपको हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। तो thank you so much. Like करें वीडियो को, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अपने सजेशन आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतने ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक thank you so much, bye, take.